सो वेलकम बैक. तो दोस्तों आज का जो वीडियो है ना बहुत खतरनाक है। दोस्तों आज हम जानेंगे jal Anmol sansadhan, जो चैप्टर का नाम है दोस्तों jal Anmol sansadhan. तो गाइज सबसे पहले बात करेंगे जल, और इसके बाद जल से जो आते हैं प्रश्न और ये सब आपको इस वीडियो में हम कराने वाले हैं। अगर समय मिलेगी दोस्त तो इस वीडियो में करा देंगे, अन्यथा अगले लेक्चर में हम कराएंगे। तो दोस्तों आज का जो वीडियो है ना बहुत खतरनाक होने वाला है। तो सबसे पहले दोस्तों चैप्टर का नाम आपको क्या है, jal avm anmol sansadhan. ओके, तो सबसे पहले जल जानेंगे कि ये क्या होता है। चलिए तो देख लेते हैं कि जल क्या होता है। दोस्तों जल का परिभाषा अगर आप देखना चाहते हैं ना, तो जल का परिभाषा आप देखना चाहते हैं तो दोस्तों जल का परिभाषा आपके सामने ये रही है। जल का परिभाषा दोस्तों, जल का परिभाषा ये रही है। अगर आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो दोस्त जो जल है ना एक यौगिक है। जल जो है एक यौगिक है। दोस्तों यौगिक कहने का मतलब किसी दो तत्वों का मिलान, तो यौगिक है। जल क्या है, एक यौगिक है जो दो तत्वों को मिलने से बना है। जी हाँ दोस्तों, जो दो तत्वों को मिलने से बना है। तो दोस्त जब दो तत्वों को मिलने से बना है तो कौन-कौन ऐसे तत्व हैं जो मतलब उससे बना है वो। तो चलिए पहला तत्व का नाम है दोस्तों हाइड्रोजन। पहला तत्व का नाम है हाइड्रोजन। क्या नाम है? हाइड्रोजन। तो पहला तत्व का नाम है हाइड्रोजन। और दूसरा तत्व का नाम है दोस्तों ऑक्सीजन। क्या नाम है? ऑक्सीजन। समझे? ए, थोड़ी सी थोड़ी सी छोटी कर ले रहे हैं। <clears throat> चलिए तो दोस्त जल का परिभाषा तो आप देख ही लिए कि जल क्या होता है। जल जो है ना दोस्त आपको क्या है, एक प्रकार का यौगिक है। ठीक है, जल जो क्या है एक एक प्रकार का यौगिक है जो दो तत्वों को मिलने से बना है। और जैसे पानी समुद्र का लाइए या कुआं के लाइए या चापाकल के, यानी कि भूमि पर से कहीं से पानी लाइए, तो वो आपको जिसमें दो तत्व मिले होते हैं, एक तो हाइड्रोजन और एक तो ऑक्सीजन। तो जल आपको कुछ नहीं समझनी है, बस ऐसे समझ लेनी है कि जल जो है एक यौगिक है, या हम ये कह सकते हैं कि जल एक मिश्रित पदार्थ है, यानी रासायनिक पदार्थ है जो कि दो तत्वों के मिलने से बना है, हाइड्रोजन और एक तो ऑक्सीजन। तो चलिए आप परिभाषा आपको सामने ये रही है। तो परिभाषा अगर आप देखना, अगर इसको शॉर्ट स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसको, परिभाषा को, और इसको हम साफ कर दे रहे हैं। <clears throat> तो चलिए स्क्रीनशॉट ले लीजिए पट से। चलिए ले लिए अथी मतलब स्क्रीनशॉट। तो दोस्तों आप सब जानते ही होंगे कि जल बहुत महत्वपूर्ण पदार्थ है, क्योंकि जल का उपयोग हमारे घरों में, आपके घरों में, मतलब हर जगह होता ही है। खेत के लिए, नहाने के लिए, मुंह धोने के लिए, खाना बनाने के लिए, मतलब जल का उपयोग मतलब ऐसा समझिए कि हर जगह होता ही होता है।
तो दोस्तों अब हमें ये देखना है कि जल जो है कितना प्रतिशत मतलब पृथ्वी पर उपस्थित है, ठीक है। जल जो है कितना प्रतिशत मतलब हमको उपस्थित है, क्या नहीं है, इसके विषय में आप देख ही लेते हैं। तो चलिए देख लेते हैं कि जल जो है कितना प्रतिशत उपस्थित है। <clears throat> जी हाँ दोस्तों, कितना प्रतिशत जो मतलब कितना जल उपलब्ध है दोस्तों। अगर अंतरिक्ष से मान लेते हैं पृथ्वी है दोस्तों, पृथ्वी के इधर मान लेते कि हम अंतरिक्ष मतलब पृथ्वी के चारों ओर अंतरिक्ष है दोस्त, तो अंतरिक्ष से हम देखेंगे दोस्तों पृथ्वी जो है ना नीला दिखाई देता है। अंतरिक्ष से देखें पृथ्वी को तो क्या दिखाई देता है, नीला। ये क्यों दिखाई देता है? क्योंकि पृथ्वी पर तीन भाग जो है ना, तीन पर मतलब आधा से ज़्यादा मतलब तीन चौथाई क्या है इसमें पानी ही पानी है, और एक चौथाई आपको क्या है, जल है, सॉरी एक चौथाई आपको भूमि है जिस पर हम लोग और आप लोग हैं। तो दोस्त पृथ्वी पर तीन चौथाई क्या है, जल ही जल है। तो देखिए आपको लिखा हुआ है अंतरिक्ष से पृथ्वी को देखने पर नीला की तरह दिखाई देता है, क्योंकि इसका लगभग तीन चौथाई क्या है, जल है। अब जल की उपलब्धता पे संतानवे प्रतिशत जो जल है ना दोस्त, वो समुद्र में खारे जल के रूप में क्या है, मौजूद है। संतानवे प्रतिशत जल कहाँ है, खारे समुद्र में यानी जल में है, ठीक है। और दो प्रतिशत जो जल है ना हिम शिखर, हिम शिखर कहने का मतलब समझ रहे हैं, पांच चोटियों का ये जो समूह है दोस्तों उसको हिम शिखर बोलते हैं। मतलब ऐसा समझिए कि पर्वत है तो वहाँ मतलब उपस्थित है, समझे। तो हिम शिखर पर दो प्रतिशत जल उपस्थित है। और दोस्तों एक प्रतिशत जो जल है ना, एक प्रतिशत जो जल है वो पीने के रूप में विद्यमान है। पृथ्वी पर पीने का जल जो है कितना प्रतिशत उपलब्ध है, अगर क्वेश्चन आ गई तो कहेंगे कि एक प्रतिशत जल जो है पीने योग्य है, समझे। एक प्रतिशत जो जल है ना दोस्त <coughs> वो पीने योग्य है, <coughs> ठीक है। तो आप समझ गए हैं कि पृथ्वी पर जल जो है कितना उपस्थित है, यानी हम कह सकते हैं कि संतानवे प्रतिशत जो जल है वो कहाँ उपस्थित है, समुद्र में। क्या उपस्थित है, समुद्र में। और दोस्तों दो प्रतिशत जो जल है हिम शिखर पर है, वो जो बर्फ के रूप में है, ठीक है। और दोस्तों एक प्रतिशत जो जल है ना वही भूमि पर ही है, बट पीने लायक है एक ही प्रतिशत। भूमि पर एक प्रतिशत जो जल है पीने लायक है, ठीक है। तो चलिए अब आगे देख लेते हैं आगे क्या है दोस्तों। हाँ, हिम शिखर का मतलब यही होता है दोस्तों, शिखर मतलब पांच पर्वत चोटियों का समूह, पांच पर्वत चोटियों का समूह को बोलते हैं दोस्तों हिम शिखर। ओके दोस्तों, तो आप समझ गए, चोटियों कहने का मतलब वही होता है ऊंचा ऊंचा जो होता है ना पर्वत, ऊंचा ऊंचा पर्वत को चोटियों बोलते हैं, ठीक है। तो चलिए आगे देखते हैं। और दोस्तों आगे है दोस्तों जल की अवस्थाएं, आगे है दोस्तों जल की अवस्थाएं, आपको दिख नहीं रहा है ना, तो चलिए इसको जूम कर ले रहे हैं ना।
तो चलिए दोस्त, सबसे पहले जल की अवस्थाएं कितनी होती है, ठीक है। तो दोस्तों जल के तीन अवस्थाएं होते हैं। प्राकृतिक में जल जो है ठोस, द्रव्य और गैसीय अवस्था में पाया जाता है। प्राकृतिक में जो जल है दोस्त ठोस, द्रव्य और गैस के रूप में पाया जाता है। जल का ठोस रूप बर्फ, बर्फ समझ रहे हैं, जल जो है मतलब बर्फ समझ रहे हैं, बर्फ जो फ्रिज में रखा हुआ जमता है ना, वो बर्फ जो है ठोस के रूप में पाया जाता है, ठोस के ओला समझिए। अब देखिए दोस्तों, अब यह द्रव्य रूप में पृथ्वी पर समुद्र, जैसे समुद्र, झील, नदी, तालाब में जो पानी रहता है ना दोस्त, वो द्रव्य रूप में पाया जाता है। और ठोस रूप में आपको बर्फ में पाया जाता है, और द्रव्य रूप में आपको झील, नदी, तालाब ये सब में पाया जाता है, समझे। तो आप समझ गए हैं कि मतलब, और हाँ, एक होता है गैसीय अवस्था में, एक होता है क्या, गैसीय अवस्था में। तो गैसीय अवस्था में दोस्तों ये आपको कहाँ पाया जाता है, क्या आप पति जानते हैं? जब खाना बनता है दोस्तों, जब खाना बनता है तो खाना बनता है तो जब भाप निकलता है ना, जैसे कोई मतलब कोई कढ़ाहा है, इस पर आग लहरा दिए और आग लहरा दिए तो इसको में से जो वाष्प निकलते हैं दोस्तों, तो ये हो गया आपको क्या, जल की तीन अवस्थाएं हैं, इसको गैसीय अवस्था बोलते हैं। खाना बनाते हैं तो नहीं निकलता ऊपर वाष्प के रूप में, तो वो हो गया आपको गैसीय अवस्था, ठीक है दोस्त। तो आप समझ गए होंगे कि मतलब जल के कितनी अवस्थाएं हैं। तो जल के तीन अवस्थाएं होते हैं दोस्तों। पहला तो क्या होते हैं, पहला तो आपको ठोस, दूसरा द्रव्य और तीसरा होते हैं गैसीय। तो आप समझ गए होंगे। तो अगर आप इसको लिखना चाहते हैं तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए और आगे चलते हैं। तो चलिए और आगे देखते हैं कि आगे क्या है दोस्तों। आगे जाननी है हमें जल चक्र, आगे जाननी है हमको जल चक्र। दोस्तों जल का मतलब आप समझ रहे हैं पानी, जल का मतलब पानी, ओके दोस्तों। जल का मतलब पानी होता है, आप तो समझ रहे हैं। चलिए इसको और थोड़ा बड़ा कर लें दोस्तों। जल का मतलब आप समझ रहे हैं, चक्र का मतलब होता है दोस्तों घूमना। तो हम ये कह सकते हैं दोस्तों, पृथ्वी से वायुमंडल तथा वायुमंडल से पृथ्वी। जैसे दोस्तों ये पृथ्वी है जिस पर हम और आप हैं, और इधर वायुमंडल है। तो दोस्तों पृथ्वी पर, पर जो पानी है वो वायुमंडल में गया, पृथ्वी पर जो पानी है वायुमंडल में गया। और कैसे गया, जब सूर्य की रोशनी जब पानी पर पड़ती है ना दोस्त, तो वो ऊपर की ओर उठने लगती है, तो वो होता है आपको वाष्पीकरण, समझे। तो जब पृथ्वी का पानी जब ऊपर गया दोस्त, जब ऊपर गया तो वो क्यों गया, तो वाष्पीकरण से गया, और सूर्य की जब किरणें पड़ी उस पर तो वो चला गया, तो ऊपर गया। और जब ऊपर जब गया तो वो और पानी जो है बादल बन गया, और बादल बनने के बाद क्या हुआ कि वो नीचे गिरा। तो नीचे गिरा तो क्या यह तो यहाँ नहीं आया भूमि पर। तो हम ये कह सकते हैं कि वायुमंडल से भूमि और भूमि से वायुमंडल, ये सब जो घूरा ना, तो ये आपको क्या हो गया, जल चक्र हुआ।
समझे? यानी हम ये कह सकते हैं दोस्तों, हम लोग तो अभी कहाँ हैं, भूमि पर हैं, तो भूमि से वायुमंडल, वायुमंडल समझ रहे हैं, आपके सामने जो नहीं दिख रहा है ना सब वायुमंडल है। आकाश समझिए, ऐसा समझिए, आकाश क्या है, एक वायुमंडल ही है, ठीक है। तो दोस्त आप वायुमंडल में जैसे पानी को एक जगह से दूसरे जगह जाना आपको कहलाएगा क्या, जल चक्र, समझे दोस्तों। तो I hope ये आपको समझ में आ रहा होगा। अगर समझ में आ रही है तो लाइक कीजिए और नहीं तो कमेंट में बताइएगा कि ये वीडियो हमको समझ में नहीं आया और ये चीज़ हमको समझ में नहीं आया, मैं आपको बताने का प्रयास करूंगा। तो चलिए दोस्तों आगे देख लेते हैं कि आगे क्या होता है। दोस्त आगे है जल के स्रोत। दोस्तों जल के स्रोत कहने का मतलब जल जो है कि यहाँ किस किस जगह से आती है, मतलब प्राकृतिक, जिसको किसी ने नहीं बनाया तो प्राकृतिक हो गया दोस्तों। जल चक्र के स्रोत, सॉरी जल चक्र, जल के मुख्य स्रोत देखिए तो सागर हो सकता है, नदी, झील, तालाब, मतलब ये ये जगह से आपको आते हैं पानी। क्या आते हैं यहाँ यहाँ से मतलब आते हैं, कहाँ कहाँ से आते हैं, ए सॉरी आपको सागर से आते हैं, नदी से आते हैं, झील से आते हैं, तालाब से आते हैं। ये तो आपको पता है कि जल के स्रोत यानी जल कहाँ कहाँ से आते हैं, वो प्राकृतिक, तो आपको सागर से आते हैं, नदी से आते हैं और झील से और तालाब से आते हैं, ठीक है, इत्यादि, ठीक है। तो चलिए इतना तो आपको आया कि जल के स्रोत कौन कौन होते हैं, मतलब जल कहाँ कहाँ से आता है, तो सागर से, नदी से, झील से, चापाकल, कुआं, सब ये सबसे आते हैं, ठीक है। तो चलिए आपको तो इतना पता हो गया होगा कि जल के स्रोत क्या क्या है। तो चलिए आगे देख लेते हैं दोस्तों। आगे जाननी है हमको प्राकृतिक में जल के मुख्य स्रोत, प्राकृतिक में जल के मुख्य स्रोत, ठीक है। तो दोस्तों पहले हम वर्षा जल के बात कर ले रहे हैं कि वर्षा जो जल है वो मतलब किस किस कार्य में मतलब क्या होता है वर्षा जल का, इसके विषय में अब देख लेते हैं। तो चलिए इसको बड़ा कर ले रहे हैं ना, तो बड़ा करने के लिए इसको कैसे करना पड़ेगा, देखिए दोस्तों लिखा हुआ है वर्षा का जल, वर्षा समझ रहे हैं, बारिश, बारिश, बारिश का पानी। तो दोस्तों बारिश का जो पानी है, पृथ्वी पर जल का मुख्य स्रोत वर्षा जल है। जी हाँ दोस्तों, पृथ्वी पर जो जल का मुख्य स्रोत क्या है, एक वर्षा जल ही है, ठीक है। और हमारे देश में कृषि वर्षा जल पर ही निर्भर करता है। जी हाँ दोस्तों, हमारे देश में जो लोग हैं खेती करने के लिए ज़्यादा मतलब वर्षा का उपयोग करते हैं, ठीक है। इतना तो आपको आता ही होगा कि मतलब वर्षा के जल से ही खेती होता है। तो हमारे जो भारत में जो लोग हैं केवल वर्षा जल पर ही निर्भर हैं कि कृषि किसान लोग, ठीक है। और आगे है दोस्तों वायुमंडलीय प्रदूषण के कारण, वायुमंडलीय प्रदूषण के कारण जैसे किसके कारण होता है, तो औद्योगिक क्षेत्रों में जैसे वर्षा जल में, औद्योगिक क्षेत्रों में जैसे वर्षा जल में दोस्तों ये आपको क्या होता है ना कि देखिए क्या होता है। तो आगे दोस्तों औद्योगिक क्षेत्रों में जैसे वर्षा जल में, थोड़ा पेन के कलर चेंज कर लें, तो चलिए चेंज कर लिया।
औद्योगिक क्षेत्र में जैसे वर्षा जल में क्या होता है कि कभी काल धूलकण मिल जाता है। क्या धूलकण? धूलकण कहने का मतलब समझ रहे हैं, धूल का कण, मिट्टी का कण, ठीक है। और सल्फर आपका गैस है दोस्तों, और नाइट्रोजन भी आपको गैस है, और ये सब के ऑक्साइड आदि घुल मिल जाते हैं ना। अगर आदि घुल मिल जाते हैं दोस्तों तो आपका क्या होता है ना कि ये जो वो वर्षा जो होता है ना वो मतलब गंदा हो जाता है, और उस वर्षा को हम बोलते हैं अम्लीय वर्षा, समझे दोस्त। तो कहने का मतलब समझें, अगर वर्षा जल में, अगर वर्षा जल में दोस्तों धूलकण, सल्फर, नाइट्रोजन की ऑक्साइड मिल जाएगा ना दोस्त, तो वो आपको हो जाएगा अम्ल वर्षा। तो अम्ल वर्षा कैसे पहचानेंगे? जब वर्षा में दोस्तों धूलकण, सल्फर तथा नाइट्रोजन के कण आदि मिल जाएंगे ना, तो वो आपको कहलाएंगे अम्ल वर्षा, समझे। और दोस्तों आपको तो पता ही हो गया कि वर्षा जल पर बहुत सारे किसान जो हैं निर्भर हैं, ओके। तो चलिए अब देख लिए अम्ल वर्षा क्या होता है। और अम्ल वर्षा के उदाहरण देखें दोस्तों, अगर घर में देखें तो दोस्तों अम्ल वर्षा का एक उदाहरण हो सकता है कि जैसे आगरा में एक जो ताजमहल था ना, वो पीला हो गया था, लोगों को पता चला कि वो पीला वो अम्ल वर्षा के कारण होता है, ठीक है। अगर आपके घरों में मकान अगर पीला हो जाए ना दोस्त, तो समझ लीजिएगा कि वह मकान किसके कारण पीला हुआ है, समझे। तो आप समझ इसको साफ कर दें, साफ कर दे रहे हैं। अगर आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। चलिए आपके क्लास सेवन के लिए है दोस्त, तो इसको स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। चलिए ये रही स्क्रीनशॉट, ले लीजिए, ले लिए। तो चलिए अब आगे चलते हैं। तो आगे दोस्तों अब जानेंगे हम सतही जल। पहला तो हम जाने वर्षा जल पर क्या होता है क्या नहीं होता है। अब जानना है दोस्तों सतही जल, क्या जाननी है हमको? सतही जल। सतही जल यानी भूमि का जल। दोस्तों वर्षा जल का जो अधिकांश भाग है ना, पृथ्वी के सतह पर बहता हुआ नालों, नदियों, तालाब अथवा झीलों में आकर जमा हो जाता है, यानी इकट्ठा हो जाता है, ये तो आपको पता है। तो दोस्तों अगर वर्षा जल का पानी, वर्षा जल जो मतलब अगर अगर भूमि पर का भूमि पर अगर जम जाएगा ना पानी दोस्त, तो वही समझ लीजिए कि आपको सतही जल कहलाएगा। मतलब वर्षा हो रही है दोस्तों, अगर वही भूमि पर जम गया ना, नालों में, नदियों में, तालाबों में, झीलों में, तो वो हो गया आपको सतही जल। चलिए तो आगे जानते हैं दोस्त कि आगे क्या होता है। इतना तो आपको पता हुआ दोस्तों। आगे जाननी है हमको भूमिगत जल क्या होता है, भूमिगत जल क्या होता है। तो दोस्तों वर्षा जल का कुछ भाग मिट्टी के छिद्रों से रिस कर यानी खिंचाकर चट्टानों की दरारों से होता हुआ चट्टानों के ऊपर जमा हो जाता है। जल के इस प्रकार के रिसने यानी खींचने की प्रक्रिया को बोलते हैं अंतःस्यंदन कहा जाता है, समझे दोस्त। हम्म यानी हम ये कह सकते हैं दोस्त कि भूमि के अंदर, जैसे भूमि पर हम हैं दोस्तों, तो भूमि पर जब वर्षा के जल गिरा तो दोस्तों अंदर दरारों की अंदर मतलब दरारों से ये चला जाता है।
जब दरारों से अंदर गया ना दोस्त, तो वो हो गया आपको क्या, अंतःस्यंदन। समझे? यानी हम ये कह सकते हैं दोस्त कि जब वर्षा का जो पानी है वो भूमि के अंदर जाएगा ना, तो वो कहलाएगा आपको भूमिगत जल। समझे? वर्षा का जल अगर पानी मतलब दरारों से खींचता हुआ अगर भूमि के अंदर चला गया ना, तो समझ लीजिए कि वो आपको क्या कहलाएगा, अंतःस्यंदन, अंतःस्यंदन। और दोस्तों भूमि के नीचे वाली सतह जल को भूमिगत जल कहा जाता है। समझे दोस्तों, भूमि के भूमि के नीचे वाले सतह जल को क्या बोलते हैं, भूमिगत जल कहा जाता है। तो अगर आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं दोस्तों, इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। तो चलिए अब आगे देखते हैं और क्या है आगे और क्या नहीं है। दोस्तों आज के इस लेक्चर में इतना ही, फिर मिलेंगे हम अगले लेक्चर में। दोस्तों आज के लिए इतना ही, तो फिर मिलेंगे अगले लेक्चर में। और अगले लेक्चर के लिए आप तब तक वेट कीजिए। मेरा जो है तबीयत थोड़ा बहुत ख़राब है, इसके वजह से मेरी जो आवाज़ है मतलब थोड़ा कम आपको ऊंच में मतलब ज़्यादा नहीं सुनाई दे रही होगी अच्छा से। तो अगले लेक्चर में दोस्तों हम अगले टॉपिक पर बात करेंगे। तब तक के लिए बने रहे मेरे यूट्यूब चैनल पर, और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, तभी आपको सही समय पर वीडियो मिलती रहेगी। तो चलिए आज का लेक्चर यहीं पे समाप्त करते हैं, फिर मिलते हैं अगले लेक्चर में। तो चलिए वीडियो समाप्त हुआ।